नमस्कार दोस्तों, मैं ALOK SINGH RATHORE एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करेंगे जेनराइड एम जो टैबलेट है उसके बारे में। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि जो आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो जल्द से जल्द और सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, हम बात करेंगे जेनराइड एम जो टैबलेट है उसके उपयोग के बारे में कि किस तरीके से इसकी वर्किंग होती है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हैं, इसके डोजेज क्या हैं, डॉक्टर इसे कब लेने की सलाह देते हैं और इसको अगर लंबे समय तक लेंगे तो इसके ओवरडोजेस के साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे जेनराइड एम जो है उसके कंपोजिशन के बारे में। तो आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे जो इसके अंदर कंपोजिशन पाए जाते हैं वो है methylcobalamin, alpha lipoic acid, vitamin D three, pyridoxine, H C L and folic acid. अगर इसके कंपोजिशन की बात करें, इसमें कितने क्वांटिटी में, कितने अमाउंट में एक टैबलेट के अंदर एक पाया जाता है, तो Methylcobalamin है वो पंद्रह एम सी जी है, पंद्रह सौ एम सी जी है, Alpha Lipoic Acid सौ एम जी है, vitamin D three thousand I U है, pyridoxine H C L three M G है, folic acid one point five M G है और इसके अंदर और सारे प्रिजर्वेटिव मिलाए गए हैं। इसके कलर की बात करें तो पॉन्चियो फोर आर कलर है इसका। इसको जो डब्ल्यू एच ओ और G M P certified company द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है और जो कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है उसका है मेडजिल फार्मा नाम। अगर बात करें इसके उपयोग की कि किस तरीके से इसका उपयोग किया जाता है हमारे शरीर के ऊपर, तो इसका उपयोग तब किया जाता है जब लंबे समय से होने वाले दर्द जैसे डायबिटीज़ या फिर हमारे रीढ़ की हड्डी या हड्डियों में या फिर जो टीबी वगैरह से होने वाले लंबे समय से जो दर्द हो रहा है हमारे शरीर के अंदर मांसपेशियों में, उसके दौरान इसका उपयोग किया जाता है। ये इसका जो वर्किंग प्रोसेस है वो है, है ये अपने नर्वस सिस्टम पर जाकर जो दर्द को कंट्रोल करने वाली तंत्रिकाएँ हैं या नर्व सेल हैं उनको एक्टिवेट कर देता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में जो दर्द होता है उसको वो नर्व सेल डिटेक्ट नहीं कर पाती हैं और वहाँ पे दर्द कम होने लग जाता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो जनरली इसके जो साइड इफ़ेक्ट है वो देखे गए हैं वो है जी मचलना, उल्टी आना, चक्कर आने लग जाना और नींद का आना। अब डोजेज़ की बात करें तो जनरली इसके डोजेज़ होते हैं, आप इसे खाली पेट दिन में एक बार ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें इसको लेने के बाद थोड़ा सा आपको सिर भारी हो सकता है, तो आप एक बार डॉक्टर की सलाह परामर्श के बाद ही दिन में एक ही बार इसका प्रयोग करें। अब बात करते हैं इसकी एम आर पी की। तो जनरली जो इसकी एम आर पी आपको एक कंप्यूटर स्क्रीन पे दिख रही होगी वो है डेढ़ सौ रुपीज़ दस टैबलेट की, यानी पंद्रह रुपये की एक टैबलेट है। मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करें तो बारह दो हज़ार बीस इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है और पाँच दो हज़ार बाईस इसकी एक्सपायरी डेट है। अगर इसके मार्केटिंग कंपनी की बात करें तो मेडजिल फार्मा कंपनी इसको मार्केटिंग करती है।
और इसको ये एक मेडिसिन फार्मा, एक मनसा जो कंपनी है उसका एक यूनिट है। आपको किसी भी मार्केट में आपको जेनराइड एम के नाम से आसानी से मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है फिर भी आप methylcobalamin, alpha lipoic acid, vitamin D three, vitamin B six और Folic Acid सॉल्ट के नाम से कोई भी मेडिसिन खरीद सकते हैं जो आपको आपके पास के मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो और आप डॉक्टर की सलाह परामर्श के बाद इसे ले सकते हैं। अब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जिनके मांसपेशियों में या लंबे समय से जो दर्द या पेन हो रहा है उस उसका ये लाभ ले सकें और ये वीडियो उन तक ये लाभ पहुंचा सके। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.